एक बार एक आदमी एक संद के पास चाता है और अपनी प्रॉबलम बताता है कि संद जी मेरी जिन्दगी में कोई खुशी ही नहीं आती सोचा था जब मेरी नौकरी लगेगी तब पिता जी को एक कार गिफ्ट करूँगा और ये भी नहों पाया क्योंकि मेरी नौकरी मिलने से पहले ही उनका देहान थो गया सोचा था कि जब प्रमोशन मिलेगा न तो अपने बच्चों को कहीं घुमाने लेके जाओंगा लेकिन प्रमोशन ही नहीं हुआ ऐसी और भी बहुत सी ऐसी खुशियां थी जिनके लिए मैं इंतजार करता रह गया लेकिन मुझे वो कभी मिली नहीं मुझे समझ सी नहीं आती कि क्या मुझे कभी खुशियां मिलेगी भी या नहीं संत उठे और उस आदमी को पासवाले गार्डन में लेके गए जहाँ एक लाइन में बहुत से गुलाब के फूल लगे हुए थे उन्होंने उस आदमी को कहा कि काम करो, लाइन से ये फूल देखते जाओ, और जो सबसे सुन्दर फूल लगे उसको तोड़ लेना लेकिन हाँ, एक बात याद रखना कि एक बार जिस फूल से आगे निकल गए, उस पे वापस नहीं आ सकते यानि कि तुम पीछे वापस नहीं आ सकते और हाँ, फूल लेके आना भी जरूरी है वो आदमी चलता गया, तो उसको कुछ बड़े फूल दिखते, तो कुछ छोटे हर फूल पे पहुँच कर वो इसी सोच के साथ उसको छोड़ देता कि कहीं इससे सुन्दर फूल आगे हुए थो जब वो उस लाइन के तकरीबन एंड तक पहुँचा, तब उसने देखा कि अब सिर्फ मुर्जाय हुए से कुछ फूल बचे है और उन में से उसको जो सबसे खिला हुआ फूल देखा, उसको तोड़कर वो अपने साथ संजी के पास ले गया और बोला कि संजी, मुझे रास्ते में कई बड़े और चोटे सुन्दर फूल देखे थे लेकिन मैं इसी आस में आगे चलता गया कि कोई और सुन्दर फूल मिलेगा आगे चलता गया लेकिन एंड में सिर्फ मुर्जाया हुआ सा फूल ही बचा था तब वो संथ मुझे और बोला कि बेटा, तुम सबसे सुन्दर फूल की तलाश में आगे बढ़ते गए और जितने सुन्दर फूल थे, उनकी जगा ये मुर्जाया हुआ फूल लेके आए ये गार्डन समझ लो कि तुमारी जिंदगी है, तुमारी लाइफ है और ये फूल उस जिंदगी के सफर में आने वाली चोटी बड़ी खुशियां है जैसे तुम ये सोचकर चलते गए, कि आगे और सुन्दर फूल मिलेगा बाकी फूलों की खूपसूरती को नजर अंदाज करते रहे ठीक उसी तरह जिंदगी में आने वाली चोटी चोटी खुशियों को हम नजर अंदाज कर जाते हैं एक बड़ी खुशी की तलाश में और जब तक ये समझ आता है, जिंदगी निकल चुकी होती है उल्जनों को सुलजाते चलो, खुशियों को फैलाते चलो, जिंदगी एक सफर है, मुस्कुरा कर कदम बढ़ाते चलो वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक, कोमेंट और शेर कर देना All the best